नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. 19 नवंबर को साल का अंतिम चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है और मान्यता के अनुसार चंद्र ग्रहण का लगना अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि इससे पृथ्वी के सभी जीव जंतुओं पर इसका निगेटिव प्रभाव पड़ता है। इसलिए ग्रहण से बचने के लिए कुछ प्रयोग उपाय किए जाते हैं। ग्रहण के समय कुछ शुभ कार्य करना भी वर्जित होता है और इस बार 19 नवंबर को साल का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। तो साल का चूंकि ये दूसरा चंद्र ग्रहण है जो शुक्रवार 19 नवंबर 2021 को लगेगा और ये ग्रहण आंशिक ग्रहण होगा। ग्रहण की शुरुआत ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट से होगी और इसकी समाप्ति शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट पर होगी, यानी सुबह लग रही है दिन के समय, इसलिए भारत में ये ग्रहण नहीं दिखाई देगा। और हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहण विक्रम संवत की बात करें तो 2078 में कार्तिक माह की पूर्णिमा के दिन लग रहा है। अब ये ग्रहण जो वृषभ राशि और कृतिका नक्षत्र में लगेगा, तो जो व्यक्ति वृषभ राशि के हैं और जो जिनका जन्म कृतिका नक्षत्र में खासकर हुआ है, ऐसे लोगों पर इस ग्रहण का प्रभाव सबसे ज़्यादा पड़ेगा। इसलिए वृषभ राशि कृतिका नक्षत्र वाले लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं और उनको बहुत सावधान रहना है। तमाम राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये भी जानेंगे, लेकिन इसके पहले जान लें, भारत, उत्तरी यूरोप, अमेरिका, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर के इलाकों में ये ग्रहण दिखाई देगा और भारत में ये ग्रहण उपछाया के रूप में दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। लेकिन चंद्र ग्रहण के समय कुछ ऐसे कार्य हैं जो नहीं करना चाहिए। किसी भी नए काम की शुरुआत ना करें, भोजन बनाने से खाने से बचें, ग्रहण काल में पूजा पाठ के काम नहीं किए जाते हैं, तुलसी का पौधा भूल कर ना छुए, कोई भी वृक्ष को इस समय ना ही छुए तो अच्छा है, और ग्रहण काल में तो सोना नहीं चाहिए। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय धारदार वस्तु का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए। देखिए, इस बार का ग्रहण, चूँकि ग्रहण भी तीन तरह के होते हैं, उसके बारे में हम फिर कभी बताएंगे, लेकिन आप तमाम राशियों पर यह ग्रहण क्या प्रभाव डालने वाला है, आइए जानते हैं विस्तार से। तो 19 नवंबर शुक्रवार के दिन लगने वाला ये ग्रहण, सबसे पहले मेष राशि की बात करते हैं। आपके लिए चूंकि अच्छा है पर उतना भी बेहतर नहीं है, यानी आपका भाग्य लगभग 80% साथ देगा। पूरा मन लगाकर आप मेहनत करेंगे और आप अपने कार्य क्षेत्र में उन्नति करेंगे। हालांकि ये ग्रहण आपको ट्रांसफ़र वगैरह का अगले 15 दिन में योग बनाएगा। हालांकि आपका काम करने का तरीका बेहतर है और धन के मामलों में धीरे धीरे तरक्की करेंगे। पारिवारिक जीवन ठीक है, माता पिता का साथ मिलेगा और आप अपनी किसी रुचि को आगे बढ़ाएंगे, आपका जो शौक है। गृहस्थ जीवन आपका बढ़िया रहेगा, जीवन साथी का साथ मिलेगा। लव लाइफ की बात करें तो उनके साथ बेहतर वक्त गुजारेंगे, अच्छी बातें होंगी।
वृषभ राशि की बात करते हैं, चूँकि आपके राशि में ही ग्रहण लग रहा है, इसलिए आपको थोड़ा सा धन के मामलों में संभल के रहना है, खर्च संभल के करना है, थोड़ा टेंशन देगा ये ग्रहण। हालांकि आप अगर विदेश से कोई कारोबार करते हैं, लंबी दूरी की यात्राएं करते हैं, तो आपको फिर यहाँ पर ठीक है, आपके लिए लाभ है। जो विद्यार्थी हैं वृषभ वाले, थोड़ा और मेहनत करें तो आपको मेहनत का फल मिलेगा। हालांकि लव रिलेशनशिप बढ़िया रहेगा, अगले पंद्रह दिन तक कोई खास टेंशन नहीं है और सिर्फ अपनी वाणी पर, क्रोध पर, अपनी सोच पर कंट्रोल रखें। जो व्यापारी हैं, कोई भी नया कार्य इस समय शुरू ना करें और ये ग्रहण के पहले तक आप कर सकते हैं, पर इसके इस समय पंद्रह दिन तक थोड़ा शांति से आगे बढ़े, जो पहले से किया हुआ कार्य है उसी को आगे बढ़ाएं। मिथुन राशि, अगले पंद्रह दिन तक आपको मौका मिलेगा घर से बाहर निकलने का, थोड़ा सा अपनी लाइफ को जीने का और लव लाइफ भी आपका ठीक रहेगा। लेकिन दूसरी तरफ रोमांटिक लाइफ में जोश है, उत्साह है, जीवन साथी के साथ रिश्ते बेहतर होंगे। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो लोग नए नए सौदे में आप जा रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना है, नहीं तो चिंता के कारण बनेंगे। धन के मामलों में किसी पर भरोसा ना करें। हालांकि आपका इमेज बढ़िया होगा, लोगों पर आप प्रभाव अपना छोड़ेंगे। वाहन, मशीनरी, अग्नि का प्रयोग करते समय लापरवाही मत कीजिएगा। कर्क राशि, नए काम, नई बिजनेस डील, ये आपको सौगात मिलेगा इस चंद्र ग्रहण से अगले पंद्रह दिन में। तमाम परेशानियों से निपटने के लिए भी ये समय बढ़िया है। कोई नया ऑफर मिलेगा, सोचे हुए काम शुरू कर दें और आपके आने वाले जो वक्त है काम जल्दी ही पूरे होंगे। हालांकि आपका रोजमर्रा के कार्य में पूरा करने में कोई खास रुकावट नहीं आएगी। तो प्रेम जीवन आपका सामान्य है। जीवन साथी से कोई गलती है तो उन्हें गलती का एहसास कराइए और फिर चीज़ों को ठीक कीजिए। सिंह राशि, अगला पंद्रह दिन थोड़ा सा मानसिक तनाव है, थोड़ी सी शारीरिक कष्ट है, लेकिन थोड़ा अगर आप अपने थोड़ा सा कष्ट पर जैसे कि जॉइंट पेन, एसिडिटी की समस्या पर ध्यान रखना है। कुछ पुरानी गड़े मुर्दे उखड़ सकते हैं, पुरानी बातें परेशान कर सकता है, इसलिए किसी भी विवाद में मत पड़िएगा। हालांकि दाम्पत्य जीवन बढ़िया है, आपका जीवन साथी हर कदम पर आपका साथ देगा। अगर हम लव रिलेशनशिप की बात करें तो आप एक दूसरे से बातें करेंगे, एक दूसरे को बेहतर समझने के प्रयास करेंगे, नौकरी के सिलसिले में जो भी प्रयास करेंगे तो वो आपको सफलता देगा। और अपने साथी को खुश रखने के चक्कर में खुद पर आप जरूरत से ज़्यादा दबाव न बनाएं। कन्या राशि, ये ग्रहण आपके ऊपर भी थोड़ा निगेटिव प्रभाव डालेगा, लेकिन फिर भी आप अपने भविष्य की योजना बनाते नजर आएंगे। काम के प्रति सोच विचार, दोस्तों का साथ मिलेगा और भाग्य का साथ भी बहुत हद तक मिलता दिखता है। जो बिजनेसमैन है कुछ बड़े लोगों से मिल सकते हैं। जीवन साथी के साथ रिश्ते बेहतर होंगे। छोटे बच्चे के साथ थोड़ा मस्ती भी बीतेगा। पंद्रह अगले पंद्रह दिन तक आपके मन में खुशियां तो है, लेकिन कुछ मामलों में टेंशन चलेगी, उनसे आपको बाहर निकलना होगा। हालांकि वैवाहिक जीवन में छोटे मोटे दिक्कतें हैं। तुला राशि, जो विद्यार्थी हैं उनके लिए अगला पंद्रह दिन बहुत अच्छा रहेगा। हालाँकि सरकारी नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी बढ़िया है। आप अपने स्वभाव वाणी पर अच्छा से कंट्रोल रखें, अपने आचरण को बेहतर करें और थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। अपने राज की बात किसी से भी शेयर ना करें और बेवजह के विवाद से दूर रहने का कोशिश करें। अगर हम आपके प्रेम जीवन की बात करें तो वो बढ़िया रहेगा। दाम्पत्य जीवन भी आपका अच्छा है और इसमें धर्म कार्य कीजिएगा। वृश्चिक राशि, अगले पंद्रह दिनों अगर आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं तो अचानक फैसले लेने पड़ सकते हैं। नुकसान वगैरह से बचिए, कंफ्यूजन की समस्या परेशान करेगी तो बड़े बुजुर्गों की सलाह लें। थोड़ा बहुत खर्चा होगा तो उनसे आप सावधान रहें और ना चाहते हुए भी दो तरफा चीज़ों से आपको यहाँ पर फंस ना जाए, इसका ध्यान रखना है। थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। हालाँकि जीवन साथी के साथ रिश्ते बढ़िया होंगे, लव लाइफ में मजबूती आएगी और भाग्य का साथ तभी मिलेगा जब आप मेहनत करेंगे और खुद पर भरोसा करेंगे, ना कि किसी अन्य पर। धनु राशि, आपके लिए वक्त बढ़िया है। मानसिक दबाव में है तो आप, लेकिन उनसे मुक्ति मिलेगी। धन के मामलों में लाभ होगा, थोड़े खर्चे बढ़ेंगे लेकिन फिर भी काम के सिलसिले में आप काफ़ी अच्छे नतीजे मिलेंगे। सरकार का लाभ होगा। रिश्तों में अनुकूलता है, जमीन जायदाद के जुड़े मामलों में लाभ होगा और अपने प्रिय के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो उत्तम है और इस समय रिश्तों में मजबूती आएगी। वैवाहिक जीवन में थोड़ा बहुत जीवन साथी का दबाव होगा आपके ऊपर। मकर राशि, अगला पंद्रह दिन आपके लिए बढ़िया है। ऑफिस में किसी काम को लेकर बेवजह की बातों को खींचने से बचना है आपको। बस क्रोध पर अगर कंट्रोल रख लें तो बढ़िया है, नहीं तो गुस्से में काम बिगड़ जाएंगे। अगर आप प्रॉपर्टी वगैरह लेना चाहते हैं तो किसी ज़रूरत सलाह किसी से ले लें तो बढ़िया रहेगा और धर्म कार्य करते इस समय नजर आएंगे। अगर आप किसी नए प्रोजेक्ट पर काम करना चाहते हैं तो दोस्तों का साथ मिलेगा, आपके सारे कार्य बन जाएंगे। लव लाइफ में छोटी मोटी समस्याएं हैं लेकिन दाम्पत्य जीवन आपके लिए उत्तम है। बात करते हैं कुंभ राशि की। अगले पंद्रह दिन कामकाज में छोटे मोटे रुकावटें रहेंगे जो आपके मूड को खराब करेंगे, लेकिन आप माँ की संपत्ति वगैरह से आपको लाभ होगा, माँ से लाभ होगा, व्यापार में धीरे धीरे सुधार होगा। बदलते मौसम के कारण थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान दीजिएगा। अगले पंद्रह दिन स्वास्थ्य के ध्यान रखने के साथ वाहन चलाते समय भी आपको सावधानी रखना है, वरना धनहानि हो सकती है, जरा सावधान रहें। लेकिन ना चाहते हुए भी मन में थोड़ा सा टेंशन है। लव लाइफ में आपको लगेगा जैसे कोई रुचि ही नहीं बची और हालांकि छोटे मोटे चीज़ों को छोड़ दें तो बढ़िया है। मीन राशि, अगर आप बिजनेसमैन हैं तो कुछ नया चक, करने के चक्कर में परेशानी में पड़ जाएंगे, इसलिए जरा शांत रहें। किसी भी आ, काम का रिजल्ट ना मिले तो परेशान मत होइए, क्योंकि आने वाला समय बढ़िया है। भोजन समय पर करिए। लव लाइफ आपका उत्तम है, प्रेम बढ़ेगा वैवाहिक जीवन में। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।